नमस्कार Friends, मैं Suresh Kumar Kushwaha S K K Earth के इस खास यूट्यूब चैनल में आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। Friends, आज मैं आप सबके लिए लेके आया हूं मैंटिस धर्मियो नामक कीट पर एक बहुत ही रोचक व उपयोगी जानकारी से युक्त वीडियो। Friends, हमारी धरती अनेक रहस्यमयी जीवों से भरी पड़ी है। उन्हीं रहस्यमयी जीवों में एक यह हरे रंग का praying mantis यानी मैंटिस धर्मियो नामक कीट है। मैंटिस धर्मियो संघ आर्थ्रोपोडा के कीट वर्ग के गण मैंटोडिया का ऐसा प्राणी है जो अपने अगले पैर इस तरह जोड़े रहता है मानो वह प्रार्थना कर रहा हो, इसीलिए इसका नाम मैंटिस धर्मियो रखा गया है और इसका वैज्ञानिक नाम mantis religiosa है। मैंटिस धर्मियोसा दुनिया भर के समशीतोष्ण और उष्णकटिबंधीय प्रदेशों में देखे जाते हैं। ये अक्सर इन क्षेत्रों के जंगलों या घासीय मैदानों में वनस्पतियों की शाखाओं या पत्तियों आदि से मेल खाते हुए रंग लिए होते हैं। हमारी धरती पर मेंटिस की कुल 2400 से अधिक प्रजातियां पाई जाती हैं। इस कीट की प्रमुख पहचान लंबी तथा लचीली गर्दन पर समर्थित उभरी हुई आंखों के साथ उनके त्रिकोणीय सिर तथा आरेनुमा दो विशाल अगले पैर होते हैं। इनके अगले पैर शिकार को पकड़ने तथा खाने में सहयोग देने के लिए उपयोजित होते हैं। यह कीट अपने अगले पैरों का उपयोग किसी शत्रु से अपनी रक्षा करने या शिकार को पकड़ने के लिए एक हथौड़े की तरह भी इस्तेमाल करते हैं, जिसका प्रहार बड़ा घातक होता है, बिल्कुल किसी प्रशिक्षित मार्शल आर्ट की तरह। मैंटिस कीट की औसतन लंबाई दशमलव पाँच से छः इंच तक होती है। प्रार्थना करने वाले ये कीट मांसाहारी होते हैं और जीवित कीटों, आमतौर पर टिड्डियों, तितलियों, मक्खियों जैसे कीटों का भक्षण करते हैं। कुछ मैंटिस छोटे लिजर्ड, मेढक तथा छोटे आकार की पक्षियों को भी अपना निशाना बनाते हैं। इनके मुखपत्र ग्राइंडर प्रकार के होते हैं, जो इसे बहुत आसानी से शिकार को खाने में मदद करते हैं। इस तरह से यह कई घासीय कीटों का भक्षण कर उनकी बढ़ती हुई संख्या को सीमित करने का कार्य करता है।
इनके इसी प्रचंड आदत की वजह से इन्हें grass tiger के नाम से भी पुकारा करते हैं। यह कीट कभी-कभार मधुमक्खियों, तितलियों जैसे लाभदायक कीटों का भक्षण कर हमारी फसलों को हानि भी पहुंचाता है। ऐसे में इनकी बढ़ती संख्या पूरी धरती के लिए खतरा उत्पन्न कर सकती है। इसीलिए प्रकृति ने इनको नियंत्रित करने के लिए खुद इन्हीं में नरभक्षण स्वभाव को विकसित कर दिया है, ताकि इनकी संख्या स्वतः ही नियंत्रित होती रहे। Friends, नरभक्षण क्या है इसको जानने के लिए पहले हमें इसके जीवन चक्र यानी लाइफ साइकिल को समझना होगा। मेंटिस कीट में प्रजनन क्रिया अक्सर जुलाई से नवंबर तक देखी जाती है। इस समयावधि के दौरान एक परिपक्व मादा मेंटिस नर मेंटिस को अपनी तरफ आकर्षित करने के लिए अपने शरीर से एक प्रकार का रसायन छोड़ती है। उस रसायन की महक से नर कीट उसकी तरफ खींचे चले आते हैं। उस दौरान मादा मेंटिस अपने पास आए नर मेंटियों को पकड़कर जिंदा ही खा जाती है। उसके बाद जब मादा मेंटिस को पर्याप्त ऊर्जा मिल जाती है, तब वह एक बार फिर से अपने शरीर से फेरोमोन्स रसायन छोड़कर और नर मेंटियों को आकर्षित करती है। और जैसे ही कोई नर मेंटिस कीट उसके साथ जोड़ा बनाता है, उस दौरान मादा मेंटिस नर मेंटिस का सिर काट कर खा जाती है। ऐसा शायद वह उसके उदर में पल रहे अंडों को अतिरिक्त ऊर्जा या पोषण प्रदान करने के लिए करती है। Friends, ताज्जुब की बात है कि धड़ से सिर कट जाने के बाद भी दो तीन घंटे तक नर मेंटिस में जीवन शेष रहता है और वह उस दौरान भी मादा मेंटिस के अवस्कर छिद्र में अपने स्पर्म छोड़ता रहता है। इस तरह से मादा के गर्भ में सभी अंडे निषेचित हो जाते हैं। यह क्रिया लगभग तीन घंटे तक चलती है। अंडों के पूर्ण रूपेण निषेचित हो जाने के बाद मादा मेंटिस नर मेंटिस का पूरा शरीर खा जाती है या फिर धक्का दे दूर कर देती है। उसके बाद वह 200 से 300 के करीब अंडे देती है, जिन्हें एक सफ़ेद रेशमयुक्त पॉलीयूरेथेन फोम जैसे एक मजबूत राड में उन्हें बंद कर किसी शाकीय पौधे की टहनी या पत्थर की दीवार में जमा कर देती है।
जिनसे कुछ दिन बाद अंडे परिपक्व हो नवजात मेंटिस के रूप में बाहर निकलते हैं। उस समय वो काफ़ी मुलायम व नाजुक होते हैं, अतः कई तो परभक्षियों का आसानी से शिकार बन जाते हैं और जो मेंटिस बच जाते हैं और वयस्क हो जाते हैं उनमें फिर से वही पूर्व की भांति क्रिया प्रारंभ होती है। नर मेंटिस को ज़्यादा समय तक जीवित रहने का मौका नहीं मिल पाता है, अतः नर ज़्यादातर छोटे आकार के ही दिखाई देते हैं, जबकि मादाएं नरभक्षण कर ज़्यादा समय तक जीवित रहती हैं, इसलिए वो आकार में काफ़ी बड़ी हो जाती हैं। Friends, एक ओर जहां इनके क्रियाकलाप को देखकर दुख होता है, वहीं दूसरी ओर यह जानकर खुशी होती है कि प्रकृति ने इस तरह का गुण हम इंसानों में न देकर हम सब पर काफ़ी बड़ा एहसान किया है, जहां प्यार के बदले अपने साथी द्वारा कमोबेश मौत तो नहीं मिलती। Friends, मैं अक्सर अपने यूट्यूब चैनल पर इस तरह के वीडियो लाता रहता हूं। अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो तो आप इसे लाइक व सब्सक्राइब करें तथा घंटी को दबाकर चैनल पर आने वाली हर नई अपडेट को प्राप्त करते रहें। नमस्कार।